अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं sir ishtiaque और आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं class 9 physics के federal board के तमाम numericals. तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे यूनिट नंबर 1 class 9 physics का, जो कि है फिजिकल क्वांटिटीज एंड मेजरमेंट। और इस यूनिट नंबर 1 में जितने भी एग्जाम्पल numericals हैं वो सारे के सारे हम इस वीडियो में देखेंगे। तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो एग्जाम्पल नंबर 1.1 स्टूडेंट्स हमारी रिलेट करती है साइंटिफिक नोटेशन से, क्या है देख लेते हैं। Convert the following numbers in standard form और साइंटिफिक नोटेशन। कुछ हमारे पास नंबर्स गिवन हैं, हमें इन नंबर्स को लिखना है स्टैंडर्ड फॉर्म में और साइंटिफिक नोटेशन में। तो यहाँ पर टोटल 3 पार्ट्स हैं, एक एक करके इन पार्ट्स को देख लेते हैं। तो फर्स्ट पार्ट स्टूडेंट्स हमारे पास है 14953 और विथ 7 जीरोस। 1453 के बाद टोटल 7 जीरो हैं और आगे हमें बताया है यूनिट लिखा है मीटर इस वैल्यू के साथ, यानी ये किसको शो कर रहा है, डिस्टेंस को शो कर रहा है। और लिखा हुआ भी है यहाँ पर which is the average distance between earth and sun. क्या मतलब स्टूडेंट्स, ये जो वैल्यू गिवन है ये बेसिकली डिस्टेंस है, एवरेज डिस्टेंस है अर्थ और सन के दरमियान। इस वैल्यू को जो कि आपको दिखाई दे रही है कि एक बहुत बड़ी वैल्यू है, इसे हमें लिखना है स्टैंडर्ड फॉर्म में और साइंटिफिक नोटेशन में। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स हम क्या करते हैं, इस वैल्यू को बराबर रखते हैं डिस्टेंस के। कैसे हमने डिस्टेंस के बराबर रखा, क्योंकि यहाँ पर यूनिट लगा हुआ है मीटर और मेंशन भी है कि ये एवरेज डिस्टेंस है अर्थ और सन के दरमियान, तो इसलिए हमने क्या किया, इस वैल्यू को डिस्टेंस के बराबर रखा। अब हम देख लेते हैं कि इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होगी। तो स्टैंडर्ड फॉर्म स्टूडेंट बहुत आसान है लिखना किसी भी नंबर की, जो भी आपको कॉमास वगैरह दिखे इसको आप क्या करो, रिमूव कर दो। तो हमारे पास स्टैंडर्ड फॉर्म हो गई इस नंबर की 14953 विथ 7 जीरोस और यूनिट आपको लगा देना है मीटर। अब हम देख लेते हैं इसकी साइंटिफिक नोटेशन। तो साइंटिफिक नोटेशन किस तरह से लिखते हैं, यहाँ पर मैंने साइंटिफिक नोटेशन लिखी है इस वैल्यू की 1.4953 मल्टीप्लाई बाय 10 raised to the power 11 metre. अब स्टूडेंट्स ये वैल्यू मैंने कैसे लिखी है, तो साइंटिफिक नोटेशन के अंदर हम क्या लिखते हैं, साइंटिफिक नोटेशन में किसी भी वैल्यू को हम लिखते हैं 10 की पावर की फॉर्म में। तो ये आंसर किस तरह से आया वो मैं आपको समझा देता हूँ। तो स्टूडेंट्स अगर हम स्टैंडर्ड फॉर्म की बात करें तो मैं आपसे पूछूं कि इसके अंदर पॉइंट कहाँ पर है, डेसिमल कहाँ पर है, तो डेसिमल हमारा लास्ट जीरो के बाद है जो कि यहाँ पर मेंशन नहीं है, लेकिन बाय डिफॉल्ट यहाँ पर मौजूद है। इसे हमें शिफ्ट करना है फर्स्ट नॉन जीरो डिजिट के बाद। तो फर्स्ट नॉन जीरो डिजिट इस वैल्यू में कौन सा है, 1 है। तो इस पॉइंट को जब हम शिफ्ट करेंगे 1 के बाद तो हमारे पास वैल्यू क्या हो जाएगी 1.4953 और बाकी जितने भी जीरोज हैं वो हम यहाँ पर नहीं लिखेंगे। तो इस पॉइंट को जब मैंने फर्स्ट नॉन जीरो डिजिट के बाद शिफ्ट किया तो बीच के अगर आप डिजिट्स काउंट करोगे तो वो टोटल होंगे 11। फिर हम मल्टीप्लाई की साइन लगाएंगे और फिर 10 की हम पावर क्या लिखेंगे, 11।
तो 10 की पावर स्टूडेंट्स 11 यहाँ पर कैसे आई, पॉइंट को मैंने शिफ्ट किया है फर्स्ट नॉन जीरो डिजिट के बाद, तो बीच के अंदर जो नंबर ऑफ डिजिट्स आए वो 11 आए, इसका मतलब 10 की पावर क्या होगी, 11 होगी। तो स्टूडेंट्स ये जो पार्ट होता है साइंटिफिक नोटेशन का, इसको हम कहते हैं मेंटिसा। ये हमारी 10 हमारी यहाँ पर कहलाती है साइंटिफिक नोटेशन में बेस, और ये जो मैंने 11 लिखा है ये हमारी कहलाती है एक्सपोनेंट। तो लिहाजा इस वाले पार्ट के हमारे पास दो आंसर आ गए। कौन कौन से आंसर आ गए, एक तो आ गया हमारे पास आंसर के हमें लिखनी थी स्टैंडर्ड फॉर्म, तो स्टैंडर्ड फॉर्म इस नंबर की हो गई ये, और दूसरा हमने साइंटिफिक नोटेशन लिखी, तो साइंटिफिक नोटेशन में हमारे पास आंसर आ गया इसका कितना, 1.4953 मल्टीप्लाई बाय 10 रेस्ट टू पावर 11 मीटर। फिर से बता देता हूँ स्टूडेंट्स, स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने का क्या तरीका होता है, जो भी वैल्यू आपको गिवन हो आप कॉमास को हटा के उसको लिख दो। और साइंटिफिक नोटेशन में लिखने का क्या तरीका होता है, साइंटिफिक नोटेशन में लिखने का तरीका ये होता है कि आपको पॉइंट को शिफ्ट करना है फर्स्ट नॉन जीरो डिजिट के बाद, जो कि यहाँ पर 1 था, तो 1 के बाद हमने लगा दिया पॉइंट, तो ये वैल्यू हो गई 1.4953। फिर आपको मल्टीप्लाई की साइन लगानी है, 10 आपको लिखना है, 10 यहाँ पर बेस है साइंटिफिक नोटेशन में यूज करते हैं, और यहाँ पर 11 कहाँ से आया, आपने पॉइंट को शिफ्ट किया जब फर्स्ट नॉन जीरो डिजिट के बाद, तो बीच के अंदर जो नंबर ऑफ डिजिट्स थे वो कितने थे, 11 थे, तो इसका मतलब हमारे पास जो पावर आ गई वो 11 आ गई। और स्टूडेंट्स एक और बात याद रखना कि यहाँ पर जो पावर हमने ली है वो पॉजिटिव ली है। जब भी आप पॉइंट को बैकवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट करोगे तो पावर आपकी पॉजिटिव होगी, और जब आप फॉरवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट करोगे तो पावर आपकी नेगेटिव होगी। जो हमारा बी पार्ट है उसके अंदर देखते हैं कि पावर हमारी नेगेटिव कैसे आएगी। तो ये हमारे पास सॉल्यूशन हो गया फर्स्ट पार्ट का। अब हम देख लेते हैं सेकंड पार्ट। तो सेकंड पार्ट स्टूडेंट्स हमारे पास है 0.0008 gram which is the average mass of the human hair। के स्टूडेंट्स ये जो वैल्यू गिवन है ये बेसिकली क्या है, एवरेज मास है किसका, एक इंसानी बाल का। अब हमें इस मास को जो कि हमारे पास गिवन है इसे हमें लिखना है स्टैंडर्ड फॉर्म में और साइंटिफिक नोटेशन में। तो सबसे पहले क्योंकि स्टूडेंट्स यहाँ पर मास की बात हुई है तो हम क्या करते हैं, हम सपोज कर लेते हैं कि 0.0008 ग्राम ये किसके इक्विवेलेंट है, ये इक्विवेलेंट है मास ऑफ हेयर के, यानी मास ऑफ ह्यूमन हेयर। अब हम इसकी लिखते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म। तो स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने का क्या तरीका है, एज it is ये वैल्यूज लिख देते हैं। तो 0.0008 ग्राम ये हो गई स्टैंडर्ड फॉर्म इस वैल्यू की। और अब हम देख लेते हैं साइंटिफिक नोटेशन। तो साइंटिफिक नोटेशन में लिखने का वही तरीका है जो कि मैंने आपको ए पार्ट के अंदर एक्सप्लेन किया। पॉइंट अब हमारा यहाँ पर है तो इसको हम शिफ्ट करेंगे फर्स्ट नॉन जीरो डिजिट के बाद, जो कि यहाँ पर 8 है। तो बीच के अंदर नंबर ऑफ डिजिट्स कितने आए, 4 आए। और इस वक्त हम पॉइंट को शिफ्ट कर रहे हैं फॉरवर्ड डायरेक्शन में, तो पावर हमारी नेगेटिव होगी यानी -4।
तो इस वैल्यू की साइंटिफिक नोटेशन क्या हो गई, हमने पॉइंट को शिफ्ट किया 8 के बाद, तो हम लिखेंगे 8, मल्टीप्लाई की साइन लगाएंगे, बेस क्या होगी 10, और यहाँ पर पावर -4 क्यों आई, क्योंकि हमने पॉइंट को 4 डिजिट के बाद शिफ्ट किया है। तो लिहाजा मास ऑफ ह्यूमन हेयर हमारे पास साइंटिफिक नोटेशन में हो गया 8 multiply by 10 raise to the power -4 gram. तो इसके भी स्टूडेंट्स हमारे पास दो आंसर आ गए, एक आ गया स्टैंडर्ड फॉर्म में मास ऑफ हेयर 0.0008 ग्राम और मास ऑफ हेयर आ गया साइंटिफिक नोटेशन में कितना, 8 multiply by 10 raise to the power -4 gram. तो यही इसका आंसर है बी पार्ट का। अब हम देख लेते हैं थर्ड पार्ट। तो सी पार्ट के अंदर स्टूडेंट्स हमसे कहा है the number of seconds in a day. हमें नंबर ऑफ सेकंड्स मालूम करने हैं एक डे में कितने होते हैं, और साथ में हमें उसकी स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है और साइंटिफिक नोटेशन में लिखना है। तो क्योंकि स्टूडेंट्स यहाँ पर डे की बात हुई है तो हमें पता है, हम सपोज कर लेते हैं कि भाई एक दिन में 24 घंटे होते हैं। और अगर मैं स्टूडेंट्स आपसे कहूँ कि अगर एक दिन में 24 घंटे होते हैं तो एक घंटे में कितने मिनट होते हैं, 60 मिनट होते हैं। तो लिहाजा मैंने 24 को एज it is रखा और आवर्स की जगह मैंने लिख दिया 60 मिनट। और अगर स्टूडेंट्स मैं आपसे पूछूं भाई एक मिनट में सेकंड कितने होते हैं, एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं। तो 24 और 60 को मैंने सेम रखा और मिनट की जगह मैंने लिख दिया 60। अब हम क्या करेंगे, 24 को 2 टाइम 60 से मल्टीप्लाई कराएंगे तो हमारे पास एक दिन में कितने सेकंड होते हैं वो आ जाएंगे। तो एक दिन के अंदर हमारे पास ये सेकंड्स आ गए 86,400 सेकंड्स, यानी एक दिन में 86,400 सेकंड्स होते हैं। अब स्टूडेंट्स हमें क्या करना है, हमें लिखनी है इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म और साइंटिफिक नोटेशन। तो स्टैंडर्ड फॉर्म लिखने का क्या तरीका है, इस कोमा को आप हटा दो तो हमारे पास स्टैंडर्ड फॉर्म आ गई कितनी, एक दिन के अंदर हमारे पास कितने सेकंड है, 86,400। तो कोमा हटा के मैंने लिखा तो ये आ गई हमारे पास स्टैंडर्ड फॉर्म। अब हम इसकी लिखेंगे साइंटिफिक नोटेशन। तो अगर मैं आपसे पूछूं पॉइंट हमारा कहाँ है, पॉइंट हमारा यहाँ पर जीरो के बाद है, लास्ट जीरो के बाद। इसे हमें शिफ्ट करना है फर्स्ट नॉन जीरो डिजिट के बाद, जो कि हमारा यहाँ पर 8 है। तो वैल्यू हमारी क्या हो जाएगी, साइंटिफिक नोटेशन देख लेते हैं, 8.64 और बाकी के जीरो हम नहीं लिखेंगे, मल्टीप्लाई की साइन लगाएंगे, बेस हमारी 10 होगी। पॉइंट को आपने कितने डिजिट के बाद शिफ्ट किया, 8 के बाद शिफ्ट किया है, तो बीच के अंदर जो टोटल डिजिट्स हैं वो कितने हैं, 4 हैं, 6 4 0 0। तो 4 डिजिट के बाद आपने पॉइंट को शिफ्ट किया है बैकवर्ड डायरेक्शन में, तो पावर आपकी आएगी पॉजिटिव। इसका मतलब एक दिन के अंदर हमारे पास साइंटिफिक नोटेशन में कितने सेकंड है, 8.64 मल्टीप्लाई बाय 10 raise to the power 4 second. तो स्टूडेंट इसके भी आपके पास दो आंसर आ गए, एक आंसर आ गया स्टैंडर्ड फॉर्म में ये, और दूसरा आंसर आपके पास आ गया साइंटिफिक नोटेशन में। ये दोनों वैल्यूज एक ही हैं, ये हमने सिंपल स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखी है यानी विथआउट साइंटिफिक नोटेशन, और ये वाला आंसर हमने फिर लिखा है साइंटिफिक नोटेशन में। तो ये था स्टूडेंट्स हमारे पास एग्जाम्पल नंबर 1.1 का सॉल्यूशन।
अब हम देख लेते हैं स्टूडेंट्स एग्जाम्पल नंबर 1.2 जो कि हमारे रिलेट करती है प्रीफिक्सेस से। तो क्या है देख लेते हैं। तो लिखा हुआ है यहाँ पर write the numbers in standard और scientific notation using appropriate prefix. हमसे कहा है कि हमारे पास कुछ नंबर्स गिवन है, उसे हमें लिखना है स्टैंडर्ड फॉर्म में, साइंटिफिक नोटेशन में, लेकिन एक अप्रोप्रिएट प्रीफिक्स को यूज करके। तो ए पार्ट देख लेते हैं। सबसे पहले 1 ton of rice in gram. तो सबसे पहले स्टूडेंट्स हमने यहाँ पर सपोज किया है 1 ton is equal to 1000 kg, यानी एक टन में 1000 kg होते हैं। अब स्टूडेंट्स हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा सोल्व कर लेते हैं। के क्योंकि यहाँ पर प्रीफिक्स है और प्रीफिक्स क्या होते हैं आपने पढ़ा होगा कि प्रीफिक्स किसी भी वैल्यू को या तो बहुत बड़ा बना देते हैं या बहुत छोटा बना देते हैं। तो के को मैंने रिप्लेस किया 1000 से, के का मतलब होता है किलो का मतलब 1000, तो एक 1000 यहाँ पर मैंने एज it is लिख दिया और एक ये के की वैल्यू पुट कर दी 1000। इसको हम मल्टीप्लाई कराएंगे 1000 को 1000 से, तो हमारे पास आ जाएगा 1 विद 6 जीरोस। तो एक के बाद 6 जीरो लगा दी, यानी एक टन के अंदर आप कह सकते हो 1 विद 6 जीरोस ग्राम होते हैं। तो अब स्टूडेंट्स हम क्या करते हैं, स्टैंडर्ड फॉर्म लिखते हैं। तो स्टैंडर्ड फॉर्म तो इसकी यही होगी, 1 लिखना है और उसके बाद आपको 6 जीरोस लगा देने हैं। अब साइंटिफिक नोटेशन लिखेंगे तो स्टूडेंट्स यहाँ पर पॉइंट हमारा कहाँ पर है, इस वाले जीरो के बाद है, और इसको हमें लेकर आना है फर्स्ट नॉन जीरो डिजिट के बाद। तो बीच के अंदर नंबर ऑफ डिजिट्स कितने आए, 6 आ गए, और पॉइंट को आपने बैकवर्ड शिफ्ट किया है तो इसका मतलब 10 की पावर क्या होगी, 6 होगी। साइंटिफिक नोटेशन में लिख लेते हैं इसको। तो 1 ton is equal to 1 multiply by 10 raise to the power 6 gram. तो 1 मैंने लिख दिया एज it is, और क्योंकि मैंने पॉइंट को एक के बाद शिफ्ट किया है तो बाद वाले जीरो हम यहाँ पर नहीं लिखेंगे, मल्टीप्लाई की साइन लगाएंगे। बेस क्या है, 10 है, और कितने डिजिट के बाद पॉइंट को आपने शिफ्ट किया है, 6 डिजिट के बाद, तो इसका मतलब 10 की पावर क्या हो जाएगी, 6। अब अगर स्टूडेंट्स मैं आपसे पूछूं कि 10 की पावर 6 के लिए आप कौन सा प्रीफिक्स यूज करते हो, तो उसके लिए आप यूज करते हो मेगा, जिसको हम कैपिटल एम से रिप्रेजेंट करते हैं। अब हम क्या करेंगे, 10 की पावर 6 की जगह लिख देंगे एम। तो 1 ton is equal to 1 multiply by mg। अब 1 को जब आप mg से मल्टीप्लाई कराओगे, इसका मतलब एक टन के अंदर 1 मेगा ग्राम होते हैं। तो जब आपने 1 को mg से मल्टीप्लाई कराया तो 1 ton is equal to 1 mg। जैसे था एक टन के अंदर 1000 kg होते हैं, इसी तरह एक टन के अंदर 1 मेगा ग्राम होते हैं। फिर से स्टूडेंट्स मैं आपको बता देता हूं कि मैंने यहाँ पर क्या किया है। एक टन के अंदर 1000 kg होते हैं, के को मैंने रिप्लेस किया, के की जगह क्या रखा 1000, 1000 को 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा 1, और 1 के बाद मैंने लगा दिए 6 जीरो। स्टैंडर्ड फॉर्म इसकी यही होगी। साइंटिफिक नोटेशन में जब लिखेंगे तो पॉइंट हमारा शिफ्ट हो जाएगा 1 के बाद, तो 1 मल्टीप्लाई बाय बीच के अंदर नंबर ऑफ डिजिट्स कितने हैं, 6 जीरो हैं, तो 10 की पावर आ जाएगी 6। पॉजिटिव क्यों ली, क्योंकि हमने पॉइंट को शिफ्ट किया है बैकवर्ड डायरेक्शन में।
तो एक टन हमारा बराबर हो गया 1 मल्टीप्लाई बाय 10 की पावर 6 ग्राम के। और हमसे कहा था कि प्रीफिक्स का भी यूज करना है, तो 10 की पावर 6 किसके बराबर होता है, मेगा के। तो 10 की पावर 6 की जगह मैंने लिख दिया मेगा, मेगा का सिंबल यूज किया है एम। और जब आप 1 को मल्टीप्लाई कराओगे mg से, इसका मतलब एक टन बराबर होता है 1 मेगा ग्राम के। अब हम देख लेते हैं इसका B part. The diameter of the neutron is 0 point, और पॉइंट के बाद यहाँ पर नंबर ऑफ जीरोस यूज हुए हैं, कितने यूज हुए हैं, तकरीबन 14 जीरोस यूज हुए हैं, फिर आ रहा है 18। या the diameter of proton is 0.14 zeros हैं, 17 मीटर। तो ये दो वैल्यूज मैंने क्यों लिखी हैं स्टूडेंट्स, अगर आप बुक के अंदर देखोगे तो बुक के अंदर आपके बी पार्ट में ये लिखा हुआ है, यानी आखिरी में 18 आ रहा है, लेकिन सॉल्यूशन में 17 लिखा है, डायमीटर ऑफ प्रोटॉन लिखा है। तो आप ये बात याद रखना कि डायमीटर ऑफ न्यूट्रॉन और डायमीटर ऑफ प्रोटॉन दोनों इक्विवेलेंट होते हैं। तो मैं इस प्रॉब्लम को सॉल्व करूंगा किसके लिहाज से, डायमीटर ऑफ प्रोटॉन के लिहाज से। तो सॉल्व कर लेते हैं इसको। सबसे पहले हमने क्या किया, डायमीटर ऑफ प्रोटॉन को बराबर रखा 0 पॉइंट, पॉइंट के बाद तकरीबन 14 जीरोज हैं, फिर मैंने लिख दिया 17 मीटर। अब हम देख लेते हैं इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म। तो स्टैंडर्ड फॉर्म स्टूडेंट्स की यही होगी, एज it is लिख देते हैं, सही है। 0 पॉइंट, पॉइंट के बाद 14 जीरोज हैं, फिर मैंने लिख दिया 17 मीटर। अब हम देखते हैं इसकी साइंटिफिक नोटेशन। तो पॉइंट को हमें शिफ्ट करना है फर्स्ट नॉन जीरो डिजिट के बाद, जो कि यहाँ पर 1 है, यानी हमारे पास वैल्यू क्या हो जाएगी साइंटिफिक नोटेशन में 1.7। 1.7 हमारे पास यहाँ पर मैंटिसा हो गया, मल्टीप्लाई की साइन लगाएंगे और बेस हमारी हमेशा साइंटिफिक नोटेशन में क्या होती है, 10। अब पॉइंट को स्टूडेंट जब हमने शिफ्ट किया 1 के बाद, तो यहाँ पर नंबर ऑफ जीरोस कितने थे, 14 थे, और अगर हम 1 को भी काउंट करेंगे तो नंबर ऑफ डिजिट्स हमारे पास कितने हो गए, 15 हो गए। लेकिन हमने पॉइंट को फॉरवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट किया, इसका मतलब 10 की पावर क्या आएगी, नेगेटिव आएगी, क्या होगी, -15। तो डायमीटर हमारे पास प्रोटॉन का आ गया साइंटिफिक नोटेशन में कितना, 1.7 multiply by 10 raise to the power -15 metre. Majeed students हमसे कहा था कि हमें प्रीफिक्स का यूज करना है, तो अगर मैं आपसे पूछूं यहाँ पर जो 10 की पावर है वो कितनी है, -15, तो 10 की पावर -15 के लिए कौन सा प्रीफिक्स यूज करते हैं, तो उसके लिए हम यूज करते हैं फेमटो, जिसको हम स्मॉल एफ से रिप्रेजेंट करवाते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, diameter of proton is equal to 1.7, और जहां जहां पर 10 की पावर -15 आया हम क्या पुट कर देंगे, एफ पुट कर देंगे, एफ रिप्रेजेंट्स फेमटो। अब एफ एम को मल्टीप्लाई कराएंगे 1.7 से, तो हमारे पास डायमीटर ऑफ प्रोटॉन आ जाएगा किसमें, 1.7 FM, यानी डायमीटर ऑफ प्रोटॉन हमारे पास आ गया फेमटो में। तो स्टूडेंट्स हमारे पास यहाँ पर कितने आंसर आ गए, 3 आंसर आ गए। एक आ गया स्टैंडर्ड फॉर्म में डायमीटर ऑफ प्रोटॉन ये हो गया, साइंटिफिक नोटेशन में डायमीटर ऑफ प्रोटॉन ये हो गया, और अगर हम प्रीफिक्स का यूज करें तो डायमीटर ऑफ प्रोटॉन कितना हो गया, 1.7 FM। तो स्टूडेंट्स यही इसका आंसर है एग्जाम्पल नंबर 1.2 का।
अब स्टूडेंट्स हमारे पास जो एग्जाम्पल नंबर 1.3 है वो बिलोंग करती है सिग्निफिकेंट फिगर के साथ। क्या है देख लेते हैं। Find the number of significant figures in each of the following values, also express them in scientific notation. Problem में हमसे कहा है कि नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स मालूम करें each of the following values, यानी जो भी वैल्यूज हमें गिवन होंगी उनमें, और साथ में उन वैल्यूज को किसमें लिखें, साइंटिफिक नोटेशन में लिखें। तो ए पार्ट स्टूडेंट्स हमारे पास है, ए पार्ट की हम देख लेते हैं साइंटिफिक नोटेशन। तो पॉइंट स्टूडेंट्स हमारा यहाँ पर है, जब हम पॉइंट को शिफ्ट करेंगे 1 के बाद तो हमारे पास वैल्यू क्या हो जाएगी साइंटिफिक नोटेशन में 1.008। देखो क्या किया, पॉइंट को मैंने शिफ्ट कर दिया फर्स्ट नॉन जीरो डिजिट के बाद जो कि 1 है, तो बीच के अंदर नंबर ऑफ डिजिट्स कितने हैं, 2 हैं, तो हम क्या लिखेंगे 1.008। ये तो हमारा हो गया मेंटिसा। मल्टीप्लाई की साइन लगाएंगे, पॉइंट को हमने शिफ्ट किया है 1 के बाद, तो बीच में नंबर ऑफ डिजिट्स 2 थे, तो 10 की पावर क्या आ जाएगी, 2 आ जाएगी। 10 की पावर हमने 2 पॉजिटिव क्यों ली है, क्योंकि हमने पॉइंट को शिफ्ट किया है बैकवर्ड डायरेक्शन में। तो ये आ गई साइंटिफिक नोटेशन। अब स्टूडेंट्स मैं अगर आपसे पूछूं कि इसके अंदर नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट डिजिट्स कितने हैं, तो 10 की पावर तो कभी भी सिग्निफिकेंट नहीं होती, चाहे इसके ऊपर वैल्यू 1000 ही क्यों ना हो। तो मल्टीप्लाई से पहले वाले हम देखते हैं कि इसमें सिग्निफिकेंट फिगर्स कितने हैं। तो स्टूडेंट्स आपको पता होगा कि नॉन जीरो डिजिट्स वैसे ही सिग्निफिकेंट होते हैं, और जीरो अगर नॉन जीरो डिजिट्स के दरमियान आ जाए तो जीरो भी सिग्निफिकेंट होता है। इसका मतलब इस वैल्यू में 4 सिग्निफिकेंट फिगर हैं। तो 100.8 सेकंड की अगर हम बात करें तो 100.8 के अंदर 4 सिग्निफिकेंट फिगर हैं। या अगर आप इस साइंटिफिक नोटेशन के लिहाज से भी देखोगे, ये हमारा जो मेंटिसा वाला पार्ट है ये बेसिकली बिलोंग करता है किसके साथ, सिग्निफिकेंट फिगर के साथ। इसके अंदर कभी जीरो सिग्निफिकेंट होता है, कभी नहीं होता। लेकिन अगर हम 1.008 की बात करें तो इसके अंदर ये चारों सिग्निफिकेंट हैं, तो इसका मतलब इस वैल्यू के अंदर 4 सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं। सेकंड पार्ट की बात कर लेते हैं। सेकंड पार्ट हमारे पास है 0.00580 किलोमीटर। सबसे पहले हम इसकी साइंटिफिक नोटेशन देख लेते हैं। पॉइंट को शिफ्ट करेंगे 5 के बाद, तो बीच के अंदर नंबर ऑफ डिजिट्स कितने आ गए, 3 आ गए। इसका मतलब 10 की पावर क्या होगी, -3। तो हमारे पास साइंटिफिक नोटेशन आ गई इस नंबर की। पॉइंट को शिफ्ट किया 5 के बाद, यानी 5.80, ये हमने एज it is लिख दिया, मल्टीप्लाई की साइन लगाई और 10 की पावर क्या आएगी, -3। पॉइंट को हमने फॉरवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट किया, इसका मतलब 10 की पावर नेगेटिव होगी। तो 5.80 multiply by 10 raised to power -3 kilometre is the scientific notation of this number. अब स्टूडेंट्स हम क्या करते हैं, अब हम मालूम कर लेते हैं इसके अंदर सिग्निफिकेंट फिगर। तो स्टूडेंट फाइनल जीरोस क्योंकि डेसिमल के बाद आ रहे हैं, इसका मतलब ये सिग्निफिकेंट होगा। तो 5.8 वैसे ही हमारा क्या है, नॉन जीरो डिजिट है, सिग्निफिकेंट है, और ये क्योंकि जीरो हमारा फाइनल जीरो है, डेसिमल के बाद आ रहा है, नॉन जीरो डिजिट के बाद आ रहा है, आप ऐसे कह लो, तो इसलिए ये भी क्या होगा, सिग्निफिकेंट होगा। तो इस वाली वैल्यू के अंदर हमारे पास कितने सिग्निफिकेंट फिगर हैं, 3 सिग्निफिकेंट फिगर हैं। तो 5.80 multiply by 10 raised to the power -3 kilometre, how many significants are there, there are 3 significant figure.
इस वैल्यू की जगह आप ये वाली वैल्यू भी रख सकते हो, 0.00580 किलोमीटर यहाँ पर आप लिख सकते हो। ये मैंने यहाँ से लिख दिया इसका साइंटिफिक नोटेशन वाला आंसर। सी पार्ट देख लेते हैं, 210.0 ग्राम। सबसे पहले हम इसकी साइंटिफिक नोटेशन देख लेते हैं। पॉइंट को हमने शिफ्ट किया 2 के बाद, तो बीच के अंदर जो नंबर ऑफ डिजिट्स है वो कितने हैं, 2 हैं, तो इसका मतलब 2.100। ये तो हो गया मेंटिसा वाला पार्ट। साइंटिफिक नोटेशन में मल्टीप्लाई की साइन लगाएंगे और 10 की पावर हमारे पास क्या आएगी, 2 आएगी, क्योंकि हमने पॉइंट को शिफ्ट किया है 2 के बाद, तो बीच में जो नंबर ऑफ डिजिट्स हैं वो कितने हैं, 2 हैं। और 10 की पावर पॉजिटिव हमने क्यों ली, क्योंकि हमने पॉइंट को शिफ्ट किया है बैकवर्ड डायरेक्शन में। तो साइंटिफिक नोटेशन में हमारे पास वैल्यू आ गई 2.100 मल्टीप्लाई बाय 10 raise to the power 2 gram. अब स्टूडेंट्स अगर मैं आपसे पूछूं इसमें सिग्निफिकेंट फिगर्स कितने हैं, तो यहाँ पर स्टूडेंट्स अगर हम साइंटिफिक नोटेशन को देखें तो 2 और 1 ये तो हमारे हैं non zero digit. Non zero digit हमेशा सिग्निफिकेंट होते हैं और ये जो फाइनल जीरोस हैं, यानी ये अगर हम इन दो जीरोस की बात करें तो ये डेसिमल के बाद आ रहे हैं और इससे पहले नॉन जीरो डिजिट भी मौजूद है, इसका मतलब ये फाइनल जीरोस भी क्या होंगे, सारे के सारे सिग्निफिकेंट होंगे। तो टोटल यहाँ पर 4 सिग्निफिकेंट फिगर हैं साइंटिफिक नोटेशन में, तो यही इसका आंसर है। अब स्टूडेंट्स हम देख लेते हैं एग्जाम्पल नंबर 1.4 जो कि रिलेट करती है राउंडिंग ऑफ डेटा से। तो round off the following numbers, तो ए पार्ट स्टूडेंट्स हमारे पास है और बी पार्ट भी है। तो सबसे पहले हम देखते हैं ए पार्ट। ए पार्ट के अंदर हमसे कहा है कि हमें round off the following numbers 2 decimal points, 3 number हमारे पास गिवन है, हमें इन नंबर्स को राउंड ऑफ करना है और कितने प्लेसेस तक करना है, 2 डेसिमल प्लेसेस तक हमें इसको राउंड ऑफ करना है। अब हम देख लेते हैं फर्स्ट पार्ट। फर्स्ट पार्ट हमारे पास क्या है, 3.876। राउंड ऑफ कर लेते हैं। लास्ट डिजिट हमारे पास ग्रेटर देन 5 है, तो 7 के अंदर हम क्या करेंगे, 1 8 कर देंगे। तो जब हम इसको राउंड ऑफ करेंगे तो 3.876 राउंड ऑफ होने के बाद हो जाएगा 3.88। हमसे क्योंकि यहाँ पर मेंशन है कि 2 डेसिमल पॉइंट्स के पॉइंट के बाद तकरीबन 2 डिजिट्स यानी 2 डेसिमल प्लेसेस होनी चाहिए। तो अगर मैं आपसे पूछूं गिवन में कितनी प्लेसेस थी, नंबर ऑफ डेसिमल प्लेसेस 3 थी। जब हमने इसको राउंड ऑफ किया तो हमारे पास पॉइंट के बाद नंबर ऑफ डेसिमल प्लेसेस 2 आ रही हैं, तो इसका मतलब कि यही हमारा आंसर है। सेकंड पार्ट देख लेते हैं। सेकंड पार्ट हमारे पास है 657.873। सबसे पहले हम इसको राउंड ऑफ करते हैं। लास्ट डिजिट हमारा यहाँ पर लेस देन 5 है यानी 3 है, तो 3 हमारा क्या होगा, ड्रॉप हो जाएगा, तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी 657.87। और यहाँ पर पॉइंट के बाद 2 डिजिट्स हैं यानी 2 डेसिमल प्लेसेस ही हैं, इसका मतलब यही इसका आंसर है।
थर्ड देख लेते हैं। थर्ड हमारे पास है 0.0857। अब लास्ट डिजिट यहाँ पर क्या है, लास्ट डिजिट हमारा यहाँ पर 7 है और 7 ग्रेटर देन 5 है, इसका मतलब अब 1 एड होगा 5 में, तो हमारे पास वैल्यू बन जाएगी 0.086। लेकिन हमसे कहा है कि हमें दो डेसिमल प्लेसेस के अंदर राउंड ऑफ करना है, तो अब पॉइंट के बाद यहाँ पर तकरीबन 3 डेसिमल प्लेसेस हैं। फिर से राउंड ऑफ करते हैं। 6 हमारा क्या है, ग्रेटर देन 5 है, तो 1 एड कर देंगे 8 में, तो हमारे पास वैल्यू बन जाएगी 0.09। तो ये हमारे पास हो गया राउंड ऑफ दो डेसिमल प्लेसेस में या दो डेसिमल पॉइंट्स में। अब स्टूडेंट्स हम देख लेते हैं एग्जाम्पल नंबर 1.4 का सेकंड पार्ट। अब हमें राउंड ऑफ करना है इन गिवन वैल्यूज को 3 सिग्निफिकेंट फिगर में। तो ए पार्ट की बात करते हैं 24.68। तो अगर मैं आपसे पूछूं यहाँ पर नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स अभी कितने हैं, अभी यहाँ पर 4 हैं। इसको हम राउंड ऑफ करते हैं 3 सिग्निफिकेंट डिजिट्स में। तो लास्ट डिजिट हमारा यहाँ पर 8 है, 8 हमारा ग्रेटर देन 5 है, तो 1 8 कर देंगे 6 में, तो हमारे पास नंबर हो जाएगा 24.7। अब मैं अगर आपसे पूछूं 24.7 में टोटल सिग्निफिकेंट फिगर्स कितने हैं, 3 हैं। इसका मतलब यही इसका आंसर है, क्योंकि हमें राउंड ऑफ करना था 3 सिग्निफिकेंट डिजिट्स में। सेकंड पार्ट देख लेते हैं 0.07683। अभी यहाँ पर नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट डिजिट्स कितने हैं, 4 हैं। हमें कितने में करना है, 3 में करना है, तो राउंड ऑफ करते हैं। लास्ट डिजिट हमारे पास यहाँ पर 3 है, 3 क्या है, लेस देन 5 है, तो ड्रॉप कर देंगे, तो वैल्यू हमारे पास आ जाएगी 0.0768। अब स्टूडेंट्स अगर मैं आपसे पूछूं यहाँ पर नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट डिजिट्स कितने हैं, क्योंकि इनिशियल जीरोस आपके सिग्निफिकेंट नहीं होते, तो 7 6 8 यानी 3 सिग्निफिकेंट डिजिट्स हैं, तो यही इसका आंसर है। लास्ट देख लेते हैं 7847। तो यहाँ पर total number of significant digits अभी 4 हैं, तो इसको राउंड ऑफ करते हैं। लास्ट डिजिट हमारा 7 है, ग्रेटर देन 5 है, तो 1 8 कर देंगे 4 में, तो क्या हो जाएगा 785, और 7 की जगह हम क्या लिख देंगे 0। तो अब मैं अगर आपसे पूछूं 7850 में कितने सिग्निफिकेंट फिगर हैं, तो यहाँ पर 3 सिग्निफिकेंट फिगर हैं, क्योंकि ये हमारा डेसिमल नंबर नहीं है, तो फाइनल 0 हमारा काउंट नहीं होगा। तो स्टूडेंट्स इस वीडियो के अंदर हमारे जितने भी एग्जाम्पल न्यूमेरिकल थे यूनिट नंबर 1 के, क्लास 9 फिजिक्स के, फिजिकल क्वांटिटीज एंड मेजरमेंट के, वो हमने कर लिए। आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे, अल्लाह हाफिज।